हर हर महादेव काशी के पुन्य धर्ती के आप सब पुन्यात्मा लोगन के प्रणाम हो सावन महिना चल रहा है ऐसे में बाबा के चर्णों में आने का मन हर किसी को करता है लेकिन जब बाबा की नगरी के लोगों से रूबरू होने का मोका मिला है तो ऐसा लगता है कि आज मेरे लिए एक दर्शन करने का सवभाग्य प्राप्त हुआ है सबसे पहले तो आप सभी को भगवान भोले नाथ के इस प्रिय महिने की बहुत बहुत शुक कामना है ये भगवान भोगल भोले नाथ के आई आशिरवाद है कि कोरोना के इस संगट काल में भी हमारी काशी उमीद से भरी हुई है उत्साह से भरी हुई है ये सही है कि लोग बाबा विश्वना दाम इन दिनों नहीं जा पा रही और वो भी सावन में न जाना पाना तो आपकी पीड़ा मैं समझ सकता हूँ ये भी सही है कि मानस मंदीर हो दुर्गा कुंड हो संकट मोचन में सावन का मेल्या सब कुछ स्थगीत हो गया है नहीं लग पा रहा है लेकिन ये भी सही है कि इस अभूत्पुर्वा संकट के समय में और मेरी काशिये हमारी काशिये इस अभूत्पुर्वा संकट का डटकर मुकामला किया है आज का एक आरकम भी तो इसी की एक कड़ी है कितनी ही बड़ी आपदा क्यों नहो किसी को काशिके लोगों की जीवडता का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जो शहर दुनिया को गती देता हो उसको सामने कोरोना क्या चीज है यह आपने दिखा दिया है मुझे बताया गया है कि कोरोना के कासी की जो विशेशता है इस कोरोना की कारण काशी में चाई की अडियां वो भी सुनी हो गई है तब डीजिटल अडी शुरू हो गई है अलग अलग छेत्र की विव्यूतियों ने अडी परंपरा को तो जिवन्द किया है यहां की जिस संगीत परंपरा को बिस्मिल्ला खां जी गिरिजा देवी जी हिराल यादव जी जैसे महान साधकों ने समृद्द किया उसको आज काशी के सम्मानित कलाकार नई पिड़ी के कलाकार आगे बढ़ा रहे हैं इस तरह के अने काम पिछले तीन चार महिने में काशी में निरंतर हुए है इस दोरान भी मैं लगातार योगी जी से संपर्ग में रहता था सरकार के अलग अलग लोगों से संपर्ग में रहता था काशी से जो खबर मेरे पास आती थी उसमें क्या करना क्या नहीं करना लगातार सबसे बात करता था और आप मेंसे भी कई लोग हैं बनारस में कई लोगों से मैं रिगुलरली फोन पर बात करता था, सुखदुख पूचता था, जानकारिया लेता था, फिडबेग लिया करता था, और उसमें से कुछ इसी कारकम में भी, मुझे पका भरुचा है कि यहां बैटे होंगे, जिन से कभी मेरी फोन पर बात भी हुई होगी, संक्रमन को रोकने के लिए कौन क्या कदम उठा रहा है, अस्पतालों की सिती क्या है, यहां क्या व्यवस्थाएं की जा नहीं है, क्वारंटीन को लेकर के क्या हो रहा है, बाहर से आये स्रमिक साथ्यों के लिए हम कितने प्रबंद कर पा रहे हैं, यह समारी जानकारिया, मैं बिलकुल लगाता लेता रहता था, साथ्यों हमारी काशी में बाबा विश्वनात और मा अनपुर्णा दोनों विराते हैं, और पुरानी मान्यता है, कि एक समय महादेव ने खुद मा अनपुर्णा से बिख्षा मांगी थी, तबी से काशी पर ये विशेस आशिर्वाद रहा है, कि अहां कोई भूखा नहीं सोएगा, मा अनपुर्णा और बाबा विश्वनात सबके, सबके खाने का इंतजाम कर देंगे, आप सभी के लिए, तमाम संगठुनों के लिए, हम सभी के लिए, ये बहुत सौभागे की बात है, कि इस बार गरीबों की सेवा का माध्यम भगवान ने हम सबको बनाया है, विशेसकर आप सबको बनाया है, एक तरह से आप सभी मा अनपुर्णा और बाबा विश्वनात के दूत बनकर, हर जरूरत मद्म तक पहुँचे हैं, हैं, इतने कम समय में, फूड हेल्प लाइन हो, कॉम्यूनिटी कीचन का व्यापक नेटवर्क तयार करना, हेल्प लाइन विश्वित करना, डेटेया साइंस की आधुनिक विज्ञान टेक्नोलोजी की मदर लेना, बारानसी स्मार्ट सिटी के कंट्रोल एवं कमांड सेंटर का, इस सेवा के काम में भरपूर इस्तिमाल करना, यानि हर स्तर पर, सभी ने गरीबों की मदद के लिए, पूरी क्षमता से काम किया, और मैं ये भी बता दू, हमारे देश में कोई सेवा भाव ये नई बात नहीं है, हमारे समस्कारों में है, लेकिन इस बार का जो सेवा कारिय है, वो सामान्य सेवा कारिय नहीं है, यहां सिरफ किसी दुखी के आंखु आंसु पहुंचना, किसी गरीब के खाना देना इतना नहीं था, इसमें एक प्रकार से कॉरोना जैसी बिमारी को गले लगाना इसका रिस्क भी था, कहिए कॉरोना हमारे गले पड़ जाएगा तो, और इसलिए सेवा के साथ साथ त्यांग और बलिदान की तैयारी का भाव भी था, और इसलिए हिंदुस्तान के हर कोने में, जिन जिन लोगों ने इस कॉरोना के संकट में काम किया है, वो सामान्य काम नहीं है, सिरफ अपनी जिम्मेवारी निभाई ऐसा नहीं है, एक भय था, एक डर था, एक संकट सामने था, और सामने जाना, स्विच्छा से जाना, ये सेवा का एक नया रूप है जी, और मुझे बताया गया है, कि जिला प्रशासन के पास, भोजन बाटने के लिए, अपनी गाडिया कम पड़ गई, तो डांक विभाग ने, खाली पड़ी अपनी पोस्टल बैन इस काम में लगा दी, सोचिए, सरकारों की प्रशासन की छबी तो यही रही है, कि पहले हर काम को मना किया जाता है, यह तो मेरा डिपार्टमेंट है, तुम्हे कौन दूँगा, मुझे तो यह करना है, तुम क्यों न होते हो, यह वो ता था, लेकिन यहां हमने देखा है, कि आगे बढ़ करके, एक दूसरे की मदद की गई, इसी एक जूटता, इसी सामुजता ने, हमारी काशी को और यह ववस्था के लिए, यहां का प्रशासन हो, गायत्री परिवार रचनात्मक्स ट्रस्ट हो, राष्ट्रिय रोटी बैंक हो, भारत सेवासरम संग हो, हमारे सिंदी धवाचिय भाई बहन हो, भगवान अवदूत राम कुष्ट सेवासरम सर्वेश्वरी समू हो, बैंकों स जुड़े लोग, कोट, पेंट, टाई छोड़कर के गली महले में गरीब के दरवाजे खड़े हो जाए, तमाम व्यापारी एसोशेशन्स, और हमारे अनुवर जी तो कितना बढ़िया तरीके सा अनुवर एहमद जी ने बताया, ऐसे कितने अंगनीत लोग, और मैं तो अभ परीब सिर्फ पांच साथ लोगों से बात कर पाया हूँ, लेकिन ऐसे हजनरों लोगों ने कासी के गवरव को बढ़ाया है, सैंकडों संस्थाओं ने अपने आपको खपा दिया है, सबसे मैं बात नहीं कर पाया हूँ, लेकिन मैं हर किसी के काम को आज नमन करता हूँ, इसमें जुड़े हुए हर व्यक्ति को मैं प्रणाम करता हूँ और जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ तब सिर्फ जानकारी नहीं ले रहा हूँ, मैं आपसे प्रेरणा ले रहा हूँ अधिक काम करने के लिए आप जैसे लोगों ने इस संकट में काम किये, इनके आशिरवार ले रहा हूँ और मेरी प्रातना है कि बाबा और मा अन्नपुर्णा मैं आपको और सामर्थ दे, और शक्ति दे साथियों करोना के इस संकट कालने, दुनिया के सोचने, समझने, काम काच करने, खाने पीने, सबके तौर तरीके पूरी तरह से बदल दिये हैं और जिस प्रकार से आपने सेवा कियों और सेवा का समाज जीवन पर बड़ा प्रभाव होता है मैं बच्वन में सुना करता था कि एक सोनार, उसको छोटा मुटा अपने घर में, सोनार के नाते वो अपने घर में काम करते थे और कुछ परिवारों के लिए सोने की चीजे बनाना वगेर अपना चलता था लेकिन उस महाशाई की एक आदत थी वे बाजार से दातुन खरिदते थे, सुबह में हम पहले की जमाने में आज ब्रश उप यो करते पहले दातुन करते और वो अस्पतान में जा करके वो जो मरीज होता था उसके जो रिस्तेदार होते थे उतनी संख्या गिन करके हर दीन शाम को उनको दातुन दे करके आते थे यही काम करते थे और दिन भर अपना सोनार का काम करते थे आप हरान हो जाएंगे एक सोनार के रूप में अपने काम के साथ यह दातुन लोकों को मदद करने का उन्होंने छोटा सा अपने आदद बना थी उस पूरे इलाके मों की इतनी छबी थी उनके सेवाभाव की इतनी चर्चा थी कि सोने का काम कराने के लिए लोग कहते हैं अरे भई यह तो सेवाभावी है उन्हीं क्या सोने का काम करवाएंगे याने करते थे वो सेवा लेकिन अपने आप उनकी एक विश्वस लेता बनी थी उनके अपने के सोने के काम को हर परिवार के वो विश्वस तवक्ति बन चुके थे याने हमारा समाज ऐसा है सेवा भाव को सिरफ कुछ पाया कुछ मिला उतने से नहीं उससे भी बहुत अधिक भाव से देखता है और जो सेवा लेता है वो भी मन में ठान लेता है कि जब मौका मिलेगा वो भी किसी की मदद करेगा यह चक्र चलता रहता है और यही तो समाज को प्रेणा देता है आपने सुना होगा सो साल पहले ऐसी ही बनायनक महामारी हुई थी अब सो साल के बाद यह हुई है और कहते हैं कि तब भारत में इतनी जनसेंग्या नहीं थी कम लोग थे लेकिन उस समय भी उस महामारी में दुनिया में जो सबसे ज़्यादा लोग मर गए उन में से हमारा हिंदुस्तान भी था करोडों लोग मर गए थे और इसलिए जब इस बार महामरी आई तो सारे दुनिया भारत का नाम लेते ही उनको डर लगता था उनको लगता था भाई सो साल पहले भारत के कारण इतनी बड़ी बरबादी हुई थी भारत में इतने लोग मर गए थे और आज भारत की इतनी आबादी हैं इतनी चुनोतियां हैं बड़े बड़े एक्सपर्ट ये कह रहे थे और भारत पर सवाल खड़ा करने लगे थे कि इस बार भी हारत बिगड़ जाएगा लेकिन क्या स्थिती बने आपने देखा होगा 23-24 करोड के आबादी वाले हमारा उत्तर प्रदेश और उसके लिए तो लोगों को धेर सारी शंका कुशंकाए भी थी ये कैसे बचेगा कोई कहता था कि यूपी में गरीबी बहुत है यहां बाहर काम करने आगए समीक कामगार साथी बहुत है वो दो गज की दूरी का पानन कैसे कर पाएंगे वो कोरोना से नहीं तो भूख से मर जाएंगे लेकिन आपके सयोग ने उत्तर प्रदेश के लोकों के परिश्रम ने पराक्रम ने सारी आशंकाओं को द्वस्त कर दिया साथियों ब्राजिल जैसे बड़े देश में जिसकी आबादी करीब 24 करोड है वहाँ यह उत्तर प्रदेश जितना ही बड़ा है वहाँ करोणा से 65,000 से जादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है 65,000 लेकिन उतनी ही आबादी वाले हमारे यूपी में करीब करीब 800 लोगों की मृत्य करोणा से हुई है यानि यूपी में करोणा से हजारों जिन्दगियां जिसकी मरने की संभावना दिखाई जाती थी उसको चाली आ गया है आस्तिती ये हैं कि उत्तर प्रदेश्ट ने न सिर्फ संक्रमन की गति को काबू में किया हुआ है बलकि जिने कोरोना हुआ है वो भी तेजी से रीकवर हो रहे ठीक हो रहे हैं और इसकी बहुत बड़ी बज़र आप जैसे अनेक महनभौवा की जागरुकता सेवा भाव सक्रियता आप जैसे सामाजिक धार्मिक और परुपकारी संगठनों का ये जो सेवा भाव है आपका ये जो संकल्प है आपके संस्कार है जिसने इस कठीन समय से कठीन से कठीन दौर में समाज के हर व्यक्ति को कोरोना के खिलाब लड़ाई लड़ने की तांकत दी है बहुत बड़ी मदद की है साथियों हम तो काशिवासी हैं और कभिरदाज जी ने कहा है कभिरदाज जी ने कहा है सेवक फल मांगे नहीं सेव करे दिन रात सेवा करने वाला सेवा का फल नहीं मांगता है दिन रात निश्वार्थ भाव से सेवा करता है दूसरों की निश्वार्थ सेवा के हमारे यही संसकार है जो इस मुश्किल समय में देश वांचों के काम आ रहे हैं इसी भावना के साथ केंद्र सरकार ने भी निरंतर प्रयास किया है कि करोना काल के इस समय में सामान ने जन की पीड़ा को साजा किया जाए उसको कम करने के लिए लगातार कोशिश की जाए गरीब को राशन मिले उसकी जेब में कुछ रुपिय रहे उसके पास रोजगार हो और वो अपने काम के रहे रण ले सके इन सभी बातों पर ध्यान दिया है साथियों आज भारत में असी करोड से जादा लोगों को यहां करा बहुत बड़ा है असी करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन दिया जा रहा है इसका बहुत बड़ा लाब मनारस के भी गरीबों को स्रमिकों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं कि भारत अमेरिका से भी दो गुनी आबादी से यहने अमेरिका की जो टोटल जनसंग है उससे डबल लोगों को एक पैसा लिए बिना उनका भरण पोशन कर रहा है और अब तो इस योजना को नवंबर अंत तक यानि दिपावली और छट पुजा यानि तीस नवंबर तक इसको बढ़ा दिया गया है हमारी कोशिच यही है कि किसी गरीब को त्योहारों के समय में खाने पिने की कमी ना हो खाने के साथ साथ लोगडाउन के कारण गरीब को खाना पकाने के लिए इंधन की दिकत ना हो इसके लिए उजवला योजना के लाभार्थियों को पिछले तीन महेने से मुप्त गैस सिलिंडर दिया जा रहा है साथियों गरीबों के जनदन खाते में हजारों करोर रुपे जबा कराना हो या फिर गरीबों के स्रमीकों के रोजगार की चिंता छोटे उद्योगों को रहेडी ठेला लागाने वालों को आसान रण अपलब्द कराना हो या खेती, परशुपालन, मचली पालन और दुसरे कामों के लिए अइतियासिक फैस्ट ले और सरकार ने लगातार काम किया है कुछ दिन पहले ही 20,000 करोड रुपे की मत्स संपदा योजना को भी मंजुरी दी गई है इसका लाब भी इस खेत्र के मचली पालकों को होगा इसके अलाबा यहाँ यूपी में कुछ दिन पहले ही रोजगार और स्वरोजगार के लिए एक और विश्य सा भ्यान चलाया गया है इसके तहर हमारे जो हस्तसिल्पी हैं, बुनकर है, दूसरे कारिकर है या फिर दूसरे राज्यों से जो भी स्रविक साथी गाव लोटे हैं, ऐसे लाखों कामगारों के लिए रोजगार की व्यवस्ता की गई है साथियों, कोरोना की ये आपदा इतनी बड़ी है कि इस से निपटने के लिए लगातार काम हमें करना ही होगा हम संतोष मान करके बैट नहीं सकते हैं हमारे बुनकर भाई वहन हो, नाव चलाने वाले हमारे साती हो, व्यापारी, कारोबारी हो सभी को, मैं आस्वस्त करना चाहता हूँ, कि हमारा निरंतर प्यास है कि सभी को कम से कम दिक्कत हो और बनारस भी आगे बढ़ता ही रहे मैंने कुछ दिन पहले ही बनारस के विकास कारियों को लेकर प्रशासन से, शहर के हमारे विधायकों से भी, टेक्नोलोजी के मादम से लंबी मुलाकात की थी, बहुत डीटेल में बात्चित की थी एक एक चीज को मैंने टेक्नोलोजी और ड्रॉन की प्रद्दी से मोनिटर किया था इसमें सड़कों, बिजली, पानी होत, इसे तमाम प्रोजेक्ट के साथ साथ बाबा विश्वनाद धाम प्रोजेक्ट के स्थिति को लेकर भी विश्तुत जानकारी मुझे दी गई थी मैंने आवश्यक सुचनाई भी दी थी, कुछ रुकावटे दे होती है तो उसको दूर करने के लिए जहां जा कहना था वहां भी कहा था, इस समय कासी में ही लगबग आठ हजार करोड रुपिय के अलग-अलग प्रोजेक्ट पर काम तेजी से चल रहा है आठ हजार करोड रुपिय के काम याने अनेक लोगों को रोजी रुटी मिलती है जब स्थीतियां सामान्य होगी तो काशी में पुरानी रौनग भी उतनी ही तेजी से लौटेगी इसके लिए हमें अभी से तैयारी भी करनी है और इसलिए ही तुरिजम से जुड़े सभी प्रोजेक्ट जैसे कुरूज टुरिजम, लाइट अन्साउंड शो, दसास्व मेग घाट उसका पुनरुद्धार गंगा आर्ती के लिए औडियो वीडियो स्क्रीन लगाने का काम, घाटो पर और भी व्यवस्ता प्रबंधन का काम, ऐसे हर प्रोजेक्ट को तेजी से पूरा करने पर ध्यान दिया जा रहा है साथियों, आने वाले समय में काशी को आत्मा निर्भर भारत अभ्यान का भी एक बड़ा केंद्र बनते हुए हम सभी देखना चाहते हैं और यह हम सब की जिम्मेबारी भी हैं, सरकार के हाल के फैंसलों के बार, यहां के साधियां, यहां के दूसरे हस्त सिल्फ के लिए, यहां के डेरी, मच्छ पालन और मदुमखी पालन के व्यवसाय के लिए, नई सम्भावनों के द्वार खुलेंगे बीवेक्स की बहुत अधिक दिवान दुनिया में हैं, इसको पूरा करने का प्रयास हम कर सकते हैं मैं किसानों से, युवासातियों से भी यह आगर करूँगा कि इस प्रकार के व्यवसाय में बढ़ चटकर के भागीदारी सुनिश्चित करें हम सभी के प्रयास हो से, हमारी काशी भारत के एक बड़े एक्सपोर्ड हब के रूप में विक्सित हो सकती है और हमें करना चाहिए, काशी को हम आत्म निर्भर भारत अभ्यान की प्रेरक्स थली के रूप में भी विक्सित करें, स्थापित करें साथियो, मुझे अच्छा लगा, आज आप सब के दर्शन करने का मोका मिला और काशी वासियों के सावन महिने में दर्शन होना अपने आप में सहुवाग्य होता है और आपने जिस प्रकार से सेवा भाव से काम किया है, अभी भी जिस लगन के साथ आप लोग कर रहे हैं मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ परोपकार के सेवा भाव के अपने काम में आपने सब को प्रेणा दी हैं आगे भी प्रेणा देते रहेंगे लेकिन हाँ एक बात हमें बार बार करनी है हर किसी से करनी है खुद से भी करनी है हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक से मुक्ती चाहते हैं उसको छोड़ना नहीं है अब रास्तों पर थूखना और उसमें भी हमारा बनारसी पान हमने आदत बदलनी पड़ेगी दूसरा दो गज की दुरी गमचे या फेस मास और हाल दुलने की आदत को न हमें छोड़ना है न किसी को छोड़ने देना है अब इसको हमारे समस्कार बना देना है श्वभाव बना देना है बाबा विश्वनात और गंगा मया का आशिरवात हम सभी पर बना रहे इसी कामणा के साथ मैं मेरी बानी को विराम देता हूँ और फिर से एक बार आपके इस महान कार्य को प्रणाम करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भी बना बना देना है